हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आप ही के चैनल Pooja ki rasoi घर में। आप देख सकते हैं mung daal halva मैंने बनाया है। बहुत ही आसान तरीका, ऐसा हलवा आपने आज तक नहीं बनाया होगा, वो भी मूंग दाल का। बहुत ही आसान तरीके से बना है, एकदम कम घी में। देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब। एक बार आप बनाएंगे तो बार-बार आप बनाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने मूंग दाल ले रखी है, ये खड़ी मूंग दाल है। आपके पास या दाल हो तो फुलो के बना सकते हैं। दो से तीन घंटा या फुलो दीजिए, फूल जाए तो इसे पीस के बना सकते हैं। यह मूंग दाल का पाउडर है, यानी मूंग दाल का आटा। मूंग दाल आप पिसवा के इसका आटा बना सकते हैं। इसी मूंग दाल से बना हुआ है, आप देख सकते हैं। यह मार्केट में भी मिलता है, आप इसे पिसवा भी सकते हैं। मूंग दाल दोनों तरह से है, आप जो आपके पास हो आप बना सकते हैं, जिससे भी मन हो। गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है, गैस की फ्लेम मीडियम है। मैंने एक चम्मच देसी घी डाला है। मैं इस हलवे में कम से कम घी का इस्तेमाल करने वाली हूँ। एकदम कम घी में mung daal halva मैं बनाऊंगी। आपको विश्वास नहीं होगा, मूंग दाल का हलवा वो भी बिना घी के, इतने कम घी में कैसे बनेगा, मैं आपको बना के दिखाती हूँ। देखिए मैंने एक चम्मच ही घी डाला है, या मैंने मूंग दाल का आटा डाल दिया है। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम कर रखी है। लो टू मीडियम पे इसे भुनना है। आप देख सकते हैं बराबर चलाते हुए इसे लो टू मीडियम करते हुए भुनना है, जब तक कलर चेंज ना हो जाए, खुशबू ना आने लगे। देखिए यह भुनने लगा है, कलर चेंज होने लगा है, आप देख सकते हैं। आपने देखा अब तक मैंने एक चम्मच ही घी डाला था। देखिए एक चम्मच मैंने और डाला है, आपके सामने ही है। एकदम कम घी में मूंग दाल का हलवा कैसे बनेगा आप देख सकते हैं। है मूंग दाल का हलवा इतने कम घी में, आप देख के हैरान हो जाएंगे। देखिए इसी तरह कम घी डाल के मैं इसे भून रही हूँ। आप देख सकते हैं कलर इसका एकदम चेंज हो चुका है। सिर्फ दो चम्मच देसी घी में मैंने इसे भूजा है। आपको विश्वास नहीं होगा, आप देख सकते हैं आपके सामने ही मैंने भूजा है। बहुत ही आसानी से कम घी में इस तरह से बन जाता है, आपको मेहनत भी नहीं लगेगी। देखिए यह भुज चुका है, कलर चेंज हो चुका है और खुशबू आने लगी है। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मूंग दाल का हलवा इस तरह से अभी तक किसी ने नहीं बनाया, आप बनाएंगे तो सभी को बहुत पसंद आएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। अब इसमें चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने एक कटोरी मूंग की दाल डाली है और आधा कटोरी चीनी।
आप पिसी चीनी भी डाल सकते हैं और खड़ी भी, जो आपके पास हो चीनी आप डाल सकते हैं। देखिए, गैस की फ्लेम मैंने एकदम लो रखी है इस समय। इसमें खोए की जगह मैं एक लीटर दूध को खौला के मैंने गाढ़ा कर लिया है। एकदम गाढ़ा दूध है ये, उसे आधा लीटर मैंने कर लिया है पका के। आपके पास मलाई हो तो आप मलाई भी डाल सकते हैं। आप चार से पाँच दिन की मलाई फ्रीजर में रख लीजिए, रख के उसको भी डाल सकते हैं और उसके साथ दूध भी डाल सकते हैं। मैंने गाढ़ा दूध लिया है, एक लीटर को आधा लीटर कर लिया है और वह मैंने डाल दिया है। यह खोए का काम करेगा। अगर आपको खोआ डालना है तो आप आधा गिलास दूध डाल के भी पका सकते हैं, खोआ भी डाल सकते हैं। अब दूध को मिला लेते हैं कायदे से ताकि गुठली ना पड़ जाए। इस तरह से मिलाते हुए चलाना है। गैस की फ्लेम एकदम लो ही रखनी है इस समय। इस तरह से करेंगे तो गुठली नहीं पड़ेगी। एकदम अच्छा हलवा बनेगा मूंग दाल का। एकदम कम सामान में, कम समय में और कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी हलवा बनता है। एक बार आप ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आने वाला है। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। मेरे चैनल पे वेज नॉन वेज दोनों recipe है खाने की और सफाई पे अनेक वीडियो है, आप ज़रूर देखें। देखिए एकदम मिल चुका है। अब गैस की फ्लेम मैंने मीडियम कर दी है। बराबर चलाते हुए इसे पकाना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। देखिए इसी तरह धीरे धीरे यह गाढ़ा होने लगा है। चीनी भी मिल चुकी है और दूध भी। गैस की फ्लेम इस समय मैंने लो कर दी है। फिर से लो फ्लेम पर इसे पकाते हैं। लो फ्लेम पे इसे और पकाएंगे और थोड़ा सा इसमें देसी घी डालेंगे ताकि यह और अच्छा लगे खाने में। एकदम कम घी में बहुत ही टेस्टी हलवा बनता है और मेहनत भी कम पड़ती है। देखिए मैंने दो चम्मच पहले डाला था, एक चम्मच अभी, सिर्फ तीन चम्मच देसी घी में मैंने बनाया है। देखिए यह पैन छोड़ने लगा है, समझिए यह हो गया है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही आसान तरीके का mung daal halva. अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। देखिए हलवा तैयार हो चुका है। अब गैस बंद कर देंगे। इतना आसान हलवा आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा और ना बनाया होगा। यह बहुत ही टेस्टी बनता है, एकदम कम सामान कम मेहनत पे। लीजिए आपका mung daal halva तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब। देखिए कितना सुंदर बना है। जितना सुंदर दिखने में लग रहा है उतना सुंदर खाने में। अब काजू बादाम जो आपके पास हो उससे आप सजा दीजिए। आप नहीं भी डालेंगे ये तो भी यह बहुत ही टेस्टी है। हो तो डालें, ना हो तो कोई बात नहीं।
मैंने इसमें नारियल, काजू बादाम और पिस्ता डाला है। जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो आप डाल सकते हैं। यह बहुत ही टेस्टी हलवा लगता है खाने में। लीजिए, आपका टेस्टी हलवा तैयार है मूंग दाल का। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी, आपको बहुत पसंद आने वाला है। एक बार आप ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आने वाला है। मैंने बनाया, मेरे घर में सभी को बहुत पसंद आया। लीजिए, ये आपके लिए। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। बाय।